तो कैसा आप से मैं हूँ फरान और आप देखरो फर्याज एक्षन आज हम बात करेंगे सैमसंग के बारे में पर्टिकुलरली सैमसंग गेलेक्सी एस्टेन के बारे में तो एस्टेन के पर मैं और डिटी की वीडियो बना चुका हूँ कितना प्राइज होगा और क्या स्पेसिफिकेशन हैं और कौन-कौन से मॉडल देखने को मिलेंगे तो सारी जानकर इस वीडियो में मैं आपको दूँगा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना और पूरा इंफोर्मिशन लेने के लिए एंड तक जरूर देखेगा तो जादा टाइन अब इसका है दोस्तों शुरूर करें सबस्तों बताना चाहूंगा कि सैमसंग एक इवेंट होने वाला है 28th of February 2019 को San Francisco में जहां पर यह लोग यह तीन फोन तो देगे देंए इस टेन प्लस और एस टेन लाइट वर्जन भी अवाम हमें देखना मिलते देक अपर आप एक लाइट वर्जन आया है या वो यूथ के लिए बेसिकली ज्यादा फोकस करेंगे इस फोन को कलर फुल बैक कवर्स और ऐसा ऐसा थोड़ा कम स्पेसिफिकेशन के साथ वो अपना यह स्टेंड भी निकालेंगे जिसका नाम होगा एस टेंड लाइट अब उसके साथ साथ वो अपना फोल्डेबल 5G फोन भी उजिन लांच करेंगे स्मार्ट वॉच और बहुत सी चीज़ें लेकिन हम पर्टिकुलरी बात करेंगे एस टेंड के बारे में तो 6.2 इंच करेंगा आपको बहुत बढ़िया टू के डिस्पले देखने हो मिलेगा अब इस फोन में यह खास बाद यह होगी कि इसमें आपको बैक में तीन कैमरास देखने हो मिलेंगे साथ में अगर फ्रंट की बात करूं तो सिर्फ और सिर्फ एस्टेंड प्लस में आपको जो पंच होल आपको चोटा सा जो होल है स्क्रीन पे उस पे आपको दो कैमरास देखने को मिलेंगे लेकिन अगर बात कोई पर्टिकुलर कितने मेया पिक्सल होगा क्या होगा ऐसा कोई भी कंफर्मिशन नहीं क्योंकि हर जगा हर कोई वीडियो भी बना रहा है या आप कहीं और भी अगर इसके इंफर्मिशन लेंगे तो हर जगा कोई अलग बता रहा है कोई अलग बता रहा अच्छा लग रहा है देखने में और भी कलर जिसके जरूर आएंगे प्रोसेसर की बात करूँ तो एक चीज जो मुझे बहुत बुरी लगी सुनके हो यह लगा कि वर्ल्ड वाइट वो आप कह सकतो हो ग्लोबली जो प्रोसेसर आपको मिलता है सैमसंग के जो भी S9 सीरीज, S10 जो भी यह सीरीज निकालते है उनमें आपको Qualcomm Snapdragon प्रोसेसर देखना हो मिलता है लेकिन जब यह इंडिया में आता है तो इसमें Exynos भर देते हैं अब मुझे नहीं पता यह लोग ऐसा क्यों करते हैं अगर इसकी बात करूं तो इसमें आपको Exynos 9820 गा प्रोसेसर देखना हो मिलेगा तो यह थोड़ा गलत चीज है सैमसंग को यह समझना चाहिए इंडिया में भी उन लोगों को Snapdragon प्रोसेसर अपने फोन में देना चाहिए 4000 mAh की इसमें आपको बैटरी देखना हो मिलेगी wireless charge के साथ यह आता है साथी साथ IP68 certification के साथ भी यह आता है इसमें आपको in-display fingerprint scanner भी देखना हो मिलेगा जो कि एक normal display आप कह सकते हो fingerprint scanner नहीं है जो कि होगा ultrasonic in-display fingerprint scanner जो बिलकुल accurate होगा और बहुत ही बड़िया तरीके से काम करेगा अब दोस्तों इसमें एक चीज जो मुझे लगा कि शायद लोगों को पसंद ना है वो यह है कि आपको सिर्फ औसेव S10 Plus सीरीज में 3.5 mm का jack देखने को नहीं मिलेगा बाकी दोनों वर्जिन में आपको 3.5 mm का jack देखने को मिल जायगा S10 की बात करूँ तो इसमें आपको 6.1 इंच का 2K display मिलता है रेर में 3 cameras हैं लेकिन इसके front में आपको सिर्फ एक ही camera देखने को मिलेगा 3500 mAh की battery है बाकी सब सेम है तो ये आपके सब्सक्रीन में थोड़ा चोटा है जो यूजिली होता ही है और आप बैटरी थोड़ी सी कम हो गई और आपको front में जो देखने को मिलेगा एक camera वो सिर्फ एक ही होगा डियोल नहीं होगा अब आजाते हैं mainly जो youth के लिए करा गया है focus S10 light पे S10 light में आपको 5.8 इंच का कोई 2K या 4G डिस्पले नहीं है सिर्फ और से फूल HD प्लस का डिस्पले होगा 3100 mAh की इसमें आपको बैटरी देखनों मिलेगी बहुत कम बैटरी है और इसमें आपको जो में चीज देखी जा रही है वही है कि इसमें आपको fingerprint की वहाँ पे बटन होगा जैसे शायद मेरे ख्याल से जो पावर बटन होगा उसी में fingerprint लोगों दे रखा होगा अब बैटरी की बात हो गई हमारी बहुत कम बैटरी कैमरा की बात करूं कितने कैमरा होंगे तो कुछ भी कंफर्म नहीं है क्या है क्या नहीं जो दो iPhone चल जाए अगर अब हम आ जाते हैं हमारा में प्राइजिंग पर अब चलने की बात दूर है में देखा जाते हैं कि प्राइस कितना होगा तो अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो तो S10-Plus का प्राइज होगा 70-75,000 के बीच में कंफर्म प्राइजिंग है इससे जादा नहीं होगा इससे कम नहीं होगा एस्टेन की बात करूं तो उसका प्राइज ने जोगा 52-55,000 के बीच में और हमारा जो मेंडी जो लोग फोकस कर रहे हैं कि एस्टेन लाइट अप कैसा होगा उसका प्राइज अरका है इन लोगोंने 32-35,000 तो बहुत से एसे लोग हैं जिनने S9 या S8 ये फोन्स पसंद थे ल मतलब नहीं है आपको एक बहुत अच्छी क्वालिटी चाहिए बहुत डीसेंट फोन चाहिए दिखने में और आपको उसे कोई फ़र्ग नहीं पड़ता कि कलर कैसे हो आप यूज करते हो फॉन तो S10 लाइट आप एक बारी कंसेडर कर सकते हो कम प्राइस का है ये मत देखो आपको बहुत कम स्प्रेसिकेशन है ठीक ठाक है आपके जैसे एवरेज फोन आप यूज करते हो बिल्कुल वैसा ही है लेकिन कॉलिटी जो आपको मिलेगी वह हम बिल्कुल सोच बिल्कुल आप कह सकते हो सोच के बारे कि सैमसंग की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है चा आपके लिए है अब बात करूँ है लॉंच कब हो रहा है तो जैसा में आपको बताए ट्वेंटी एथ को ये ग्लोबली एक हमारा आप कह सकतो इवेंट है सैमसंग का जिसमें वह अपने ये सारी चीजे अनबॉक्स करेंगे लेकिन इंडिया की बात करूँ तो ठीक उसके अ ठीक लगी इनके स्पेक्स के हिसाब से या नहीं हाला कि पूरे स्पेक्स नहीं है लेकिन जितने भी है उस इसाब से आपको क्या लगा या आप एस्टेंड लाइट को कंसिडर करेंगे लेने में या नहीं इंस्टाग्राब पर मुझे फॉलो कर सकते है नीचे डिस्केशन में लिंक है अधरवाइस आपको डिसप्ले मेरा यूजर नम दिख रहा है यहां जाकर मुझे फॉलो करी कोई भी कोच्छन है मैं या मुझस बिदी पूर सकते है कोई भी सजैशन नहीं दूसका रेपलाइ दूगा दोस्तों कर में एक और नहीं और नहीं और अंट्रस्टिंग वीडियो के साथ तब तक लिया लिए लिए